Yuvraj Singh को इस वजह से काफी ज्यादा HATE मिलने लगा। जी हाँ, yuvraj singh का रिसेंटली एक इंटरव्यू आया था with Gilchrist and Michael Vaughan and वहां पे वो बहुत सारे cricket moments, Rohit Sharma, M S Dhoni, Virat Kohli सबके बारे में काफी बात किए थे। बट वहां पे वो अपनी एक्स गर्लफ्रेंड के बारे में बात किए जो कि काफी ज्यादा कंट्रोवर्शियल हो गया एंड उन्हें काफी HATE मिलने लगा। वेल, उन्होंने एक्ट्रेस का क्लियरली नाम नहीं लिया था, लेकिन फैंस जल्दी डॉट्स कनेक्ट करने लगे, समझते हुए कि वो deepikapadukone के ही बारे में बात कर रहे हैं। वो इंसिडेंट शेयर कर रहे थे 2008 का, जब deepikapadukone भी ऑस्ट्रेलिया में ही शूट कर रही थी एंड उस टाइम yuvraj singh के साथ उनके एलिजेड लिंक्स के बारे में काफी रूमर्स भी चालू थे। एग्जैक्टली yuvraj singh ने कहा था, मैं उस टाइम एक एक्ट्रेस को डेट कर रहा था, मैं उनका नाम नहीं लूंगा, वो अब अच्छा कर रही हैं, काफी एक्सपीरियंस्ड है और वो एक्चुअली एडिलेड में शूटिंग कर रही थी। मैंने उनसे बोला सुनो थोड़ा मिलने से बचते हैं क्योंकि मुझे फोकस करना है, और वो सच में बस में मेरे पीछे कैनबेरा आ गई। ये टेस्ट और के बीच की बात है, पहले दो टेस्ट में मैंने अच्छे रन नहीं बनाए थे। मैंने पूछा उनसे तुम यहाँ क्या कर रही हो, और वो बोली मैं तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना चाहती हूँ। मैंने उसे बोला तुम्हें अपने करियर पर फोकस करना चाहिए और मुझे अपने पर, क्योंकि मैं ऑस्ट्रेलिया टूर पे हूँ और तुम्हें पता है इसका क्या मतलब है। कोई बात नहीं, हम सुबह कैनबेरा से एडिलेड जा रहे थे और उसने मेरी सूटकेस पैक कर दी। बैग्स तो रात को ही चली गई थी। सुबह मैंने बोला मेरे शूज कहाँ हैं, और वो बोली शायद मैंने पैक किए हैं। मुझे बस पे चढ़ने के लिए सिर्फ ट्वेंटी मिनट्स बचे थे, तो मैंने पूछा मैं कैसे जाऊंगा अभी, तो उन्होंने कहा मेरे शूज पहनना चाहोगे, तो उसके पास पिंक स्लिप-ऑन्स थी। फिर उन्होंने बताया उनको कैसे पिंक फुटवेयर पहन के जाना पड़ा था एंड जब वो बस पे उसको पहन के चढ़े तो सब लोग स्लो क्लैप्स किए उनके लिए। आपको yuvraj singh के इंटरव्यू से ये वाला वीडियो हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगा, तो जाकर जल्दी से ज्वाइन कर लो और देख लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बढ़िया, इस स्टेटमेंट की वजह से yuvraj singh को लोग काफी बैश करने लगे एंड ऐसे ट्वीट्स करने लगे, sick, cheap, egoistic, is yuvraj singh completely out of his mind और व्हाट? आप एक शादीशुदा आदमी हो और यहाँ पर आप अपने एक्स के बारे में बात कर रहे हो जो हैप्पीली मैरिड है। आप पास्ट की बातें उठा रहे हो और उनका नाम लेकर ड्रामा क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हो। फिर एक ने लिखा not sure if yuvraj singh was casually talking about it, लेकिन अपने पुराने रिलेशनशिप का मजाक उड़ाना publicly after you are not together is the lowest form of being a human. And लोग और भी इसी तरह के ट्वीट्स की आप लोग पढ़ सकते हो पॉज करके। yuvraj singh का इंटेंशन शायद से अपने पास का हल्का सा पल शेयर करने का था। उनके फैंस ने उनसे ये रिक्वेस्ट किया है कि उन्हें उम्मीद है कि वो पुराने रिलेशनशिप का अगर कभी पब्लिकली बात करते हैं तो वो और ज्यादा रिस्पेक्ट और सेंसिटिविटी दिखाएं, खास करके जब इन्वॉल्व लोग पब्लिक फिगर्स हैं।